नमस्कार, आज है 9 मई और दिन बृहस्पतिवार। ये बीबीसी हिंदी का पॉडकास्ट दिन भर पूरा दिन पूरी खबर है। मेरा नाम है मोहन लाल शर्मा।
और मैं हूँ मानसी दाश।
Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs and other ways in which they go after population centers.
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने रफाह को लेकर इसराइल को दी चेतावनी।
Uh, we paused one shipment of high payload uh, munitions. And again, I, I think we've also been very clear about the steps that we'd like to see.
इसराइल को क्या संदेश देना चाहता है अमेरिका? मकसद क्या है?
Mr. Biden is hoping.
कई महीनों से राष्ट्रपति बाइडेन और दूसरे अधिकारी भी गजा जंग और रफा के लिए इसराइली योजना को लेकर चिंता जता रहे थे।
साल भर पहले पाकिस्तान में इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद हिंसक प्रदर्शनों में क्या हुआ था?
इन्होंने जैसे गिरफ्तार किया खान साहब को, वो हमारे लीडर हैं, तो हमसे नहीं देखा गया।
आज आपने लाइन क्रॉस कर दी है, हमारी रेड लाइन ही थी ना, इमोशंस अटैच थे।
चुनावी हलचल में जानेंगे आज कौन से बयान पर मचा है हंगामा।
लेकिन पहले देश दुनिया का हाल सुनिए मानसी दाश से।
रूस के सालाना विक्ट्री डे समारोह के दौरान राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने पश्चिमी मुल्कों को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि रूस धमकियों से नहीं डरता। इस समारोह में होने वाली परेड में यूक्रेन पर हमला शुरू होने से पहले की तुलना में कम सैनिक देखे गए। साथ ही केवल एक टैंक का डिस्प्ले किया गया। इस दौरान रेड स्क्वायर में दिए अपने भाषण में पुतिन ने कहा कि रूस मुश्किल दौर से गुजर रहा है, लेकिन उसकी सेनाएँ युद्ध के लिए हमेशा तत्पर हैं।
Россия сейчас, сейчас переживает сложный, рубежный период.
Putin कह रहे हैं, रूस अभी बेहद मुश्किल दौर से गुजर रहा है। देश का भविष्य और इसका नसीब हम में से हर एक पर निर्भर करता है। आज विक्ट्री डे पर हमें इस बात का एहसास हो रहा है कि हम उन और हम उन लोगों को याद कर रहे हैं जो बहादुर थे, जो दोस्ती निभाने के साथ साथ मुश्किल हालात से निपटना जानते थे और जिन्हें खुद पर और अपने मुल्क पर भरोसा था। अमेरिकी नागरिक और खालिस्तानी समर्थक गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की साजिश के मामले में अमेरिका के भारत पर लगाए गए आरोपों पर रूस ने प्रतिक्रिया दी है। रूस ने इन आरोपों को दुर्भाग्यपूर्ण बताया है और कहा है कि अमेरिका भारत में चल रहे लोकसभा चुनाव के दौरान अस्थिरता लाने की कोशिश कर रहा है। रूस के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने कहा,
According to our information, so far Washington has not given so far any credible information or evidence that Indian citizens are involved in uh, the conspiracy of killing of some.
हमारी जानकारी के अनुसार पन्नू की हत्या मामले में अमेरिका भारत को लेकर कोई पुख्ता सबूत मुहैया नहीं करवा पाया है, जिससे इशारा मिले कि इसमें भारतीय नागरिकों का हाथ है। इस मामले में बिना सबूत के किसी भी बात को स्वीकार नहीं किया जा सकता।
As for the speculations, since there is no evidence, then
अमेरिका राष्ट्रवाद के विचार को नहीं समझता है। वो ये भी नहीं समझता है कि ऐतिहासिक रूप से भारत कैसे आगे बढ़ा है। अमेरिका एक राष्ट्र के तौर पर भारत का सम्मान नहीं कर रहा है। ये थी मारिया जखारोवा।
सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने जानकारी दी है कि उसने दिसंबर 2021 के बाद से कोविशील्ड वैक्सीन बनाना बंद कर दिया है। सीरम इंस्टीट्यूट के प्रवक्ता ने कहा है कि 2022 से कोविड के नए नए वेरिएंट सामने आने से पुरानी वैक्सीन की मांग घट गई। दिसंबर 2021 में कंपनी ने वैक्सीन बनाना बंद कर दिया और कोविशील्ड की सप्लाई को भी बंद कर दिया। इससे पहले फार्मास्यूटिकल कंपनी एस्ट्राजेनेका ने ब्रिटेन की एक अदालत में ये स्वीकार किया था कि उसके कोरोना की वैक्सीन से कुछ लोगों को कुछ असामान्य साइड इफेक्ट हो सकते हैं। कंपनी ने दुनिया भर की बाजारों से अपनी कोविड वैक्सीन वापस लेने की बात की थी। सीरम इंस्टीट्यूट ने एस्ट्राजेनेका के साथ मिलकर ही कोरोना महामारी के दौरान कोविशील्ड वैक्सीन बनाई थी। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान प्रशासित कश्मीर को भारत का अहम हिस्सा बताया है। दिल्ली के एक कॉलेज में एक सवाल के का जवाब देते हुए उन्होंने कहा, पीओके पर आपको बता दूँ कि एक संसदीय प्रस्ताव है, भारत की हर पार्टी इसके लिए प्रतिबद्ध है। इसमें साफ है कि पीओके भारत का हिस्सा है और भारत को वापस मिलना चाहिए। ये राष्ट्र के लिए हमारी प्रतिबद्धता है। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति यून सुक योल ने कहा है कि देश की बेहद कम जन्म दर से निपटने के लिए एक नए मंत्रालय की उन्होंने घोषणा की है। उन्होंने इसे राष्ट्रीय इमरजेंसी बताते हुए कहा कि ये नया मंत्रालय शिक्षा, रोजगार और कल्याणकारी योजनाओं पर काम करते हुए इस संकट का हल तलाशेगा। दक्षिण कोरिया उन मुल्कों में से है जिनमें जन्म दर दुनिया में सबसे कम है।
ये बीबीसी हिंदी का पॉडकास्ट दिन भर पूरा दिन पूरी खबर है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने चेतावनी दी है कि अगर इसराइल गजा के रफाह में कोई बड़ा अभियान शुरू करेगा तो अमेरिका कुछ हथियारों की सप्लाई बंद कर देगा।
Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs and other ways in which they go after population centers.
बाइडेन ने कहा कि अगर इसराइल रफाह को आगे बढ़ा, बढ़ता है रफाह में तो हम वो हथियार सप्लाई नहीं करेंगे जो रफाह जैसे शहरों के साथ निपटने के लिए मुहैया करवाए जाते रहे। हालाँकि बाइडेन ने यह भी कहा कि वो सुनिश्चित करेंगे कि इसराइल पूरी तरह से सुरक्षित रहे।
अब तक अमेरिका की चेतावनियों के बावजूद इसराइल ने रफाह में आगे बढ़ने की ओर जोर दिया है। इसराइल की ओर से कहा जा रहा है कि जब तक रफाह में हमास के खिलाफ बड़े पैमाने पर अभियान नहीं चलाया जाएगा, तब तक युद्ध में जीत हासिल नहीं की जा सकती। इसराइली सेना ने रफाह के पूर्वी इलाकों में रह रहे करीब एक लाख लोगों से खान यूनिस और अल मवासी जाने के लिए कहा है।
मानवाधिकार संगठनों ने कहा है कि अगर इसराइल रफाह में कोई बड़ा अभियान शुरू करता है तो बड़े पैमाने पर लोगों की जान जा सकती है। अमेरिका का कहना है कि हथियारों की एक खेप रोकने के बाद वो इसराइल को अन्य हथियारों की आपूर्ति की समीक्षा कर रहा है, क्योंकि उसकी कोशिश रफाह पर किसी भी बड़े इसराइली हमले को रोकने की है।
अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने पुष्टि की है कि अमेरिका ने हमले की आशंकाओं को देखते हुए इसराइल को हजारों बमों की खेप भेजने में देरी की है।
लॉयड ऑस्टिन ने अमेरिकी सीनेट में कहा कि उच्च पेलोड वाली युद्धक सामग्री की डिलीवरी पिछले हफ़्ते रोक दी गई थी। साथ ही निकट भविष्य में भेजे जाने वाले शिपमेंट की समीक्षा की जा रही है।
Israel shouldn't launch a, a major attack in Rafah without accounting for uh, and protecting the civilians that are in that battle space.
Lloyd Austin कह रहे हैं कि इसराइल को उस युद्ध क्षेत्र में मौजूद नागरिकों की सुरक्षा के बिना रफा में कोई बड़ा हमला नहीं करना चाहिए।
And again, as we have uh, assessed the situation, uh, we've paused one shipment of high payload uh, munitions.
और फिर स्थितियों का आकलन करने के आधार पर हमने उच्च पेलोड वाली युद्धक सामग्री के एक शिपमेंट शिपमेंट को रोक दिया।
And again, I think we've also been very clear about the steps that we'd like to see uh, Israel
हम उन कदमों के बारे में बहुत स्पष्ट हैं जो हम चाहते हैं कि बड़ी लड़ाई होने से पहले इसराइल नागरिकों को ध्यान में रखे और उनकी देखभाल करे।
देखा जाए तो चार दशकों में ये पहला मौका है जब अमेरिका ने सार्वजनिक रूप से अपने प्रमुख क्षेत्रीय सहयोगी इसराइल को हथियार देने में देरी की है या फिर रोकी है। तो बाइडेन इसराइल को क्या संदेश देना चाहते हैं, उनका क्या मकसद है? ये बता रहे हैं उत्तर अमेरिका से बीबीसी संवाददाता बिल वर्नन।
Mr. Biden is hoping
कई महीनों से राष्ट्रपति बाइडेन और दूसरे अधिकारी भी गजा जंग और रफा के लिए इसराइली योजना को लेकर चिंता जता रहे थे, मगर इन्हें नजरअंदाज कर रहे इसराइल ने कहा कि वो हर हाल में रफा में कार्रवाई करेगा। मगर बाइडेन को उम्मीद है कि अब इसराइल को अपने तौर तरीके बदलने का कड़ा संदेश जाएगा।
ignored.
वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख ने चेतावनी दी है कि दक्षिणी गजा के अस्पतालों में सिर्फ़ तीन दिनों का दिनों का ईंधन बचा है, क्योंकि रफाह के बाहरी इलाकों में लड़ाई जारी है। WHO के प्रमुख टेड्रोस एडोनम गेब्रियेसुस ने कहा है कि सीमा बंद होने के कारण राहत वितरण में भी बाधा आ रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक ने कहा कि युद्ध विराम और मानवीय सहायता उनकी प्राथमिकता है।
We're deeply concerned about Israel's increased military activities in Rafah, where most of Gaza's people have fled for safety.
विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख कह रहे हैं कि हम रफा में इसराइल की बढ़ती सैन्य गतिविधियों के बारे में गहराई से चिंतित हैं, जहाँ अधिकांश लोग सुरक्षा के लिए भाग गए हैं।
A ceasefire is needed urgently for the sake of humanity.
मानवता की खातिर युद्ध विराम की तत्काल जरूरत है।
WHO calls for removal of all obstacles.
उधर इसराइल का कहना है कि उसने गजा में मानवीय आपूर्ति के लिए केरेम शालोम क्रॉसिंग को फिर से खोल दिया है, लेकिन क्षेत्र में काम कर रही संयुक्त राष्ट्र की मुख्य राहत agency W N R W A के मुताबिक अब तक किसी को भी अनुमति नहीं दी गई है।
इसराइल ने मंगलवार को मिस्र के साथ सटी रफाह क्रॉसिंग पर नियंत्रण कर लिया था। अमेरिकी विदेश मंत्री मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि क्रॉसिंग को खुला रखना और प्रभावी ढंग से चलाना ये इसराइल का कर्तव्य है।
Ultimately, it's a question for Israel. Israel has seized that crossing and Israel is in control of it now. So the responsibility to open that crossing and make sure that it's running effectively right now is a, is the responsibility of the government of Israel, which is why we have made clear that they need to open the crossing as soon as possible to make sure that aid deliveries can come in, make sure that humanitarian aid workers can come in and come out, make sure that the delivery isn't for.
Matthew Miller कह रहे हैं कि ये इसराइल के लिए एक प्रश्न है। इसराइल अब उस क्रॉसिंग पर नियंत्रण रखता है, इसलिए उस क्रॉसिंग को खोलने और प्रभावी ढंग से चलाने की जिम्मेदारी इसराइल सरकार पर है। हमने उन्हें साफ कर दिया है कि यथाशीघ्र क्रॉसिंग खोलने की ज़रूरत है और ये सुनिश्चित करें कि राहत सामग्री आ सके, राहत कार्यकर्ता अंदर आ सके और बाहर जा सके। ये सुनिश्चित किया जाए कि राहत वितरण में कोई रुकावट नहीं आएगी।
और इस बीच हमास का ये कहना है कि वो रफाह के बाहरी इलाके में इसराइली सैनिकों से लड़ रहा है।
इसराइल और हमास के प्रतिनिधिमंडलों ने युद्ध विराम और बंधकों की रिहाई समझौते को सुरक्षित करने के उद्देश्य से काहिरा में बातचीत फिर से शुरू की है। इसराइली सर, सरकार के प्रवक्ता एवी हाइमन ने मिस्र में इस वार्ता के बारे में और जानकारी दी।
The Prime Minister has sent his delegation there with uh, clear instructions to do their utmost to reach a deal, reach a deal within a framework that is acceptable to Israel.
इसराइल की सरकार के प्रवक्ता कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने अपने प्रतिनिधिमंडल को साफ़ निर्देशों के साथ वहाँ भेजा है कि वो एक समझौते पर पहुँचने के लिए हर संभव कोशिश करें।
Um, no talk
एक ऐसे ढांचे के भीतर समझौते पर सहमति बनाई जाए जो कि इसराइल को स्वीकार्य हो।
ending the war, Hamas in power, which Hamas is pushing for.
ज़ाहिर तौर पर युद्ध को खत्म करने और हमास को बनाए रखने के बारे में कोई बात नहीं हो सकती। हमास इसके लिए ज़ोर लगा रहा है। हम गजा में सभी इसराइली बंधकों को जल्द से जल्द उनके परिवारों से मिलाने के लिए भरसक कोशिश करेंगे। शामिल कर रहे हैं यरूशलेम से वरिष्ठ पत्रकार हरेंद्र मिश्र को। हरेंद्र, सबसे पहले तो ये समझना चाहते हैं कि जो बाइडेन जो ये चेतावनी दे रहे हैं कि अगर अमेरिका हथियारों की सप्लाई को रोक दे, कितनी गंभीर चेतावनी है ये?
जी बिल्कुल, बहुत ही गंभीर चेतावनी है और लेकिन ये बात जो है कि अमेरिका इस तरह की पाबंदियाँ लगाएगा, ये काफी चर्चा में है, कुछ महीनों से इस तरह के संकेत मिल रहे थे। और आपको बताएँ कि कई सारे मतभेद जो हैं कि हम लोग बातचीत भी करते रहे हैं पॉडकास्ट में, पहले भी कई सारी पाबंदियाँ जो है वो जो बाइडेन लगा चुके हैं। लेकिन ये सारा जो मसला है यहाँ पर इस तरह से भी देखा जा रहा है कि ये वहाँ अमेरिका में चुनाव है, वहाँ की जो दाखिली सियासत है, जो अंदरूनी जो राजनीति है, उससे प्रेरित है। और जो बाइडेन जो है वो दबाव में आकर के यहाँ के लोग मान रहे हैं कि एक गलत फैसला ले रहे हैं। यहाँ से यहाँ पर इसराइल में इसको लेकर के काफी तीखी प्रतिक्रिया जो है वो देखने को मिल रही है। और यहाँ पर कई सारे नेता जो हैं वो ये आरोप लगा रहे हैं कि बाइडेन हमास की मदद करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर एक जो है टैगलाइन जो काफी चल पड़ा है उसमें ये कहा जा रहा है Hamas loves Biden.
Hamas love loves बाइडेन, हाँ ये क्या है?
जी जी, ये इतामार बेन-ग्विर जो यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया है, बस उन्होंने इतनी ही बात लिखी है, हमास लव्स बाइडेन। लेकिन अगर बाकी जो यहाँ के नेता हैं अगर उनके बयानों पर गौर करें तो थोड़ा सा जो है वो उसको बताते हुए नजर आ रहे हैं कि क्या भावना है यहाँ पर लोगों में, क्या लोग इसको किस तरह से देख रहे हैं। यहाँ पर ये माना जा रहा
जी जी, तो जी हाँ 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 प्लीज़ बताएँ।
है फैसला जो है इसे बेहद बेहद ही कठोर और कहे तो काफी निराशाजनक फैसला माना जा रहा है। और ये कह रहे हैं कि जो इसराइल के दुश्मन हैं जैसे कि हमास, हिजबुल्लाह, ईरान, ये बाकी ये सारे लोग जो हैं इनको प्रोत्साहन मिलेगा बाइडेन के इस फैसले से और उन्हें एक तरह से जीत की उम्मीद भी दिखेगी। तो इस तरह के इस तरह के काफी सारे बयान आए हैं। लेकिन एक बात जो तय है, यहाँ पर लगभग जो मंत्रिमंडल में शामिल हर नेता ने कहा है कि हमास के खिलाफ लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक कि उसका खात्मा नहीं हो जाता। इस बात पर जो है अमेरिका भी सहमत था और इसराइल जो है इसको बिल्कुल अपना रवैया बदलने नहीं जा रहा है।
आ, ये जो प्रतिनिधिमंडल गया है बात करने के लिए, अब इस प्रतिनिधिमंडल से क्या उम्मीदें हैं कि और उनको गाइडलाइंस दे रखी है नेतन्याहू ने?
देखिए, कहा यह जा रहा है कि ये पहले तो उस तरह का उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल नहीं है, ये मिड लेवल जो है अधिकारी भेजे गए हैं, लेकिन उन्हें ये कहा गया है कि वो वहां से जानकारी इकट्ठा करके यहाँ पर आकर के फिर यहाँ के नेतृत्व के साथ उसको लेकर के चर्चा करें। ये बात जरूर है कि बंधकों की रिहाई को लेकर के प्रयास जारी रहेंगे, बंधकों की रिहाई करवाना चाहता है इसराइल, लेकिन साथ ही साथ अब यहाँ पर साफ तौर पर यह नजर आ रहा है कि अभी जो वर्तमान सरकार है उसमें इस बात को लेकर के खास करके जो दक्षिणपंथी पार्टियां उसमें सहमति है कि बंधकों की रिहाई इस शर्त पे नहीं होगी कि युद्ध जो है वो खत्म हो जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया हरेंद्र इसराइल के यरूशलेम से इस पॉडकास्ट में शामिल होने के लिए। और कल बीबीसी हिंदी के साथ साथ बाकी भारतीय भाषाओं के सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप एक विशेष स्टोरी देखने वाले हैं। बीबीसी संवाददाता जुगल पुरोहित की विशेष रिपोर्ट, कोविड के दौरान बनी मोदी सरकार की लापता task force.
Let's take you to India now, where a severe second wave of
Bharat में पिछले दो सालों में कोरोना की वजह से करीब सैंतालीस लाख मौतें हुई हैं, जो सरकारी आंकड़ों से 10 गुना ज्यादा है।
ऑक्सीजन मैं ले आऊंगा सरकार।
सरकार ने एक Covid 19 economic response task force इसके गठन का फैसला लिया है।
There are many people committed suicide.
Let us survive.
Only announcements are being made.
We need an inquiry.
जिस टास्क फोर्स का ऐलान प्रधानमंत्री ने किया था, उस टास्क फोर्स की किसी भी पहलू को लेकर कोई भी जानकारी इनके पास नहीं है। उस दौर का आपकी जेब पर क्या असर रहा?
बीबीसी की खास पड़ताल।
कल इसे आप हमारे सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर देख पाएंगे। और अब पॉडकास्ट का दूसरा चरण, वो 9 मई 2023 का दिन था।
रेंजर्स की वर्दी पहने दर्जनों अधिकारी पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को हिरासत में लेने के बाद इस्लामाबाद उच्च न्यायालय के परिसर से लगभग खींच रहे थे और ये नज़ारा लाखों पाकिस्तानियों ने टीवी पर देखा या फिर अपने मोबाइल स्क्रीन पर।
रेंजर्स की वर्दियों में कुछ लोग अंदर आए हैं और उन्होंने जो इमरान खान व्हील चेयर पे अंदर गए थे, उन्होंने उन्हें वहीं से उन्हें पकड़ा और अपने साथ ले गए हैं।
इन्होंने जैसे गिरफ्तार किया खान साहब को, वो हमारे लीडर हैं, तो हमसे नहीं देखा गया।
आज आपने लाइन क्रॉस कर दी है, हमारी रेड लाइन ही थी ना, इमोशंस अटैच थे।
बस कर दे, इतना काफी है।
लोग इतने परेशान थे, रो रहे थे, वो लिटरली जैसे अल्लाह माफ करे कोई शिवर कर रहा है, बच्चे रो रहे हैं, जवान और दुआएं कर रहे हैं कि कुछ करें।
ये बड़े अरसे से ना ये एक लावा पक रहा था।
ऐसा लग रहा था कि एक सियासी जमात जो है वो मुल्क में इंतशार फैलाने की कोशिश कर रही है।
और और कमांडर के गेट के बाहर एक लड़का खड़ा हुआ था, वो मैं लोगों को कह रहा था आओ आओ अंदर आओ, और वो लड़का कहाँ है?
इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद हिंसक विरोध प्रदर्शन में कम से कम दस लोगों की जान चली गई, सैकड़ों घायल हो गए। आगजनी और बर्बरता ने देश को हिलाकर रख दिया। सरकार के मुताबिक देश को ढाई अरब रुपए का घाटा हुआ।
शायद ये पहली बार था कि छावनी की सीमाओं और सैन्य प्रतिष्ठानों के सामने इतने बड़े पैमाने पर ये प्रदर्शन हो रहे थे। कोर कमांडर का घर जलाया गया और सैन्य संपत्ति को नष्ट किया जा रहा था।
आज प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कहा कि 9 मई की घटना में शामिल लोगों को सजा जरूर मिलेगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि इन घटनाओं में शामिल लोगों ने शहीदों के परिवारों से माफी तक नहीं मांगी, जिससे साफ होता है कि ये विद्रोह की सुनियोजित योजना थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के नेता शहरियार अफरीदी ने बताया उस दिन के बारे में।
जैसे मुझे गरेबान से पकड़ा गया, खींचा गया, धक्के दिए गए, गालियां दी गई कि तुम लोग क्यों यहाँ खड़े हो, तुम लोग जीएचक्यू क्यों नहीं जा रहे हो। लोग इतने परेशान थे, रो रहे थे, लिटरली जैसे अल्लाह माफ करे कोई शिवर कर रहा है, बच्चे रो रहे हैं। ये एनवायरनमेंट, ये माहौल क्यों बनाया गया? ये क्या इश्तियाल देने के लिए ये काफी नहीं था? मैं बात करूंगा, मेरी पार्टी बात करेगी आर्मी चीफ से, हम बात करेंगे कि हम पाकिस्तानी हैं।
तत्कालीन डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर और वर्तमान आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी 9 मई को कोर कमांडर हाउस के आसपास हिंसक प्रदर्शनकारियों को नियंत्रित करने में जुटे थे। बीबीसी उर्दू संवाददाता शहजाद मलिक से बात करते हुए उन्होंने बताया कि उस दिन क्या हुआ था।
मुझे तो I still remember कि जिस वक्त मैं ज़ख्मी हुआ उसके बाद I remained hospitalized for good about 29 days, क्योंकि मल्टीपल फ्रैक्चर्स थे, सारी चीज़ें थी। लेकिन जो उसके बाद भी जो हमारे कलीग्स ऑपरेशन को और बाकी चीज़ों को देखते रहे, क्योंकि नॉर्मेलिसी परवेल करवानी थी। ये सिर्फ एक लाहौर की बात नहीं थी, इस्लामाबाद, कराची, एवरीवेयर। और उस नॉर्मेलिसी में तमाम परवेल कराने में जो कोई कानून को अपने हाथ में ले रहे थे उनको आनी हाथ से बिल्कुल निपटा जा रहा था। लेकिन जहां तक रह गया कानून ज़ाब्ते को 100% प्रोफेशनल जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, प्रोफेशनल फोर्सेस होती हैं, उसको अपने हाथ से उसका दामन नहीं छोड़ती।
जब आप पुलिस की कस्टडी में थे, जो अक्यूज थे, वो एलिगेशन एक ये भी है कि आपने उन लोगों को किसी ऐसे अफराद के
सुपुर्द कर दिया तीन चार दिन के लिए, फिर वापस आपको वापस कर दिया, जो कि उनके बकौल कि वो उनका ताल्लुक जो था वो किसी सीक्रेट एजेंसी से था।
Wrong, hundred percent wrong, absolutely wrong. Police का जो इन्वेस्टिगेशन यूनिट है वो इतना स्ट्रांग है और पुलिस से बेहतर इन्वेस्टिगेशन कोई कर नहीं सकता, पुलिस से बेहतर केस फाइल कोई तैयार नहीं कर सकता। और क्योंकि ये केस पुलिस का था तो पुलिस ने इस केस को देखना था and police basically dealt with this case everywhere in Pakistan.
तो अब से कुछ देर पहले मैंने बात की बीबीसी संवाददाता शहजाद मलिक से और सवाल रखा, आज पूरा एक साल हो गया जब इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था। सबसे पहले ये बताएं कि आज क्या हुआ।
9 मई के जो वाकयात हुए हैं, जिस दिन इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की प्रीमिसेस से, उसके बाद जो इंसिडेंट्स हुए हैं उसमें पीटीआई जो है वो डायरेक्ट इन्वॉल्व है। और इसका मतलब ये है कि सारे एलिगेशन जो पहले होते थे वो एक तरफ, अब अब अगर उसकी रिपोर्ट को विंडिकेट कर दिया जाता है, उसको वेरीफाई कर दिया जाता है, तो वो एक ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट होगा जिसके मुताबिक कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो इस बात को एक्नॉलेज कर रही है कि 9 मई के जितने भी वाकयात हुए थे उसमें इमरान खान की जमात जो थी वो इन्वॉल्व थी।
शहजाद, आपसे ये समझना चाहेंगे कि 9 मई को साल भर पहले जो कुछ हुआ उस घटना में निश्चित तौर पर पाकिस्तान की जो पार्टी है तहरीक इंसाफ, उसके कार्यकर्ता सड़कों पर उतरे थे और बहुत विरोध प्रदर्शन हुए थे। क्या अब वो कार्यकर्ता इस देश में जो राजनीति बदल गई साल भर में, क्या उसे मान चुके हैं?
और नहीं, ऐसा नहीं है। वो अभी भी जिस तरह का अग्रेशन 9 मई को था एक साल पहले, और शायद उस तरह का अग्रेशन तो पीटीआई में नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो थे वो अरेस्ट हुए, बहुत सारे लोगों के जो केसेस हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में चलाए जा रहे हैं, तो वो उस शायद उस तरह का अग्रेशन जो है उस इनमें नजर नहीं आ रहा। लेकिन वो जो एक उनका जो इमरान खान का जो स्टांस है, जिस पे पाकिस्तान के जो नौजवान है यानी यूथ है, वो इतना ज्यादा बिलीव करती है कि वो जेल में होते हुए भी वहां से जो बात करता है, तो यहाँ की जो यूथ है, खासतौर पर सोशल मीडिया जो है वो इतना ज्यादा इफेक्टिव है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में और पाकिस्तान की सोसाइटी में कि वो वहां से ये लोग जो है बाहर निकल ही नहीं पा रहे। और ये बेशक जो मर्जी कहते रहे हैं कि जनाब 9 मई के वाकयात में पीटीआई इन्वॉल्व थी और हम उनको सजा देंगे, कोई जो बात खासतौर पर यूथ जो है वो मानने को तैयार नहीं है।
तो ये थे शहजाद मलिक, जिनसे मैंने पूछा कि आज जो वहाँ का युवा है वो क्या सोचता है। पॉडकास्ट में आगे आप क्या सुनेंगे।
छत्रपती शिवाजी महाराजांचा जन्म महाराष्ट्रात झाला म्हणून महाराष्ट्राला इतिहास।
यह है आज का विवादित बयान और आवाज संजय राउत की है। चुनावी हलचल में समझेंगे।
तो कन्हैया प्रसाद लिख रहे हैं कि धर्म और जाति की राजनीति से ही चुनाव जीता जाता है। जन कल्याण और सामाजिक उत्थान के नाम पर देखिए पूरा आगे, हाँ, उत्थान के नाम पर बहुत चंद लोग वोट करते हैं। इंतज़ार अंजुम लिख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर के चार लोकसभा सीटों पर भाजपा ने उम्मीदवार नहीं उतारा। इसके अलावा मदन लाल लंबूरिया लिख रहे हैं कि दक्षिण कोरिया जनसंख्या वृद्धि के लिए नई नीतियां लागू करने जा रही है। बाल कुमार बिरही, मैं जानता हूं कि आप नेपाल से हमें सुनते हैं, चुनावी प्रचार के दौरान धोने वाली भद्दी गालियों और आरोपों की बौछार के बदले भारत की राजनीतिक दलों को मोहब्बत का वो करना चाहिए। परमवीर रावत लिख रहे हैं, कुलदीप सिंह जाखड़ लिख रहे हैं, मोहम्मद अमीरुद्दीन हैं, तौहीद अहमद हैं, बीबीसी द बेस्ट, और इसके अलावा भी मेरे पास बहुत सारी टिप्पणियां हैं।
फेसबुक पर कुलदीप सिंह जाखड़ लिख रहे हैं कि पहली बार है जब बाइडेन ने दूरगामी कदम उठाने के अपने इरादे का खुलासा किया है। राकेश दुबे लिख रहे हैं कि स्मार्ट सिटी बुलेट ट्रेन चलाने, किसानों की आय दुगना करने का वादा हवा हवाई साबित हुआ। वहीं मोहम्मद अमीरुद्दीन लिखते हैं, शहबाज शरीफ और उनके सहयोगी अपनी सत्ता के लिए विपक्षी पार्टियों के नेताओं को पकड़ पकड़ कर जेल में डाल रहे हैं। मदन लाल लंबोरिया लिखते हैं, पीओके का मुद्दा गर्म होगा और पीओके लोग भारत सरकार का गुणगान करेंगे, ये नियोजित है, ये उनका आरोप है। और बेबी सिंह बेबी सिंह गुर्जर लिखते हैं कि आईपीएल के मैच के बारे में जानकारी दीजिए।
हम्म, अंत में देंगे बात चुनावी हलचल की। तो तो मानसी, आज एक का जो बयान है वो एक बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट बयान है।
जी बिल्कुल, शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के नेता संजय राउत ने एक सभा में पीएम नरेंद्र मोदी के लिए विवादित शब्दों का इस्तेमाल किया है।
और जी।
अहमदनगर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा,
छत्रपती शिवाजी महाराजांचा जन्म महाराष्ट्रात झाला म्हणून महाराष्ट्राला इतिहास आहे. आणि हा जो औरंगजेब आहे.
ये कह रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज महाराष्ट्र में पैदा हुए थे, ये इतिहास में लिखा है। वहीं औरंगजेब का जन्म गुजरात में हुआ था, इतिहास देखिए, उनका जन्म वहाँ हुआ जहाँ मोदी का जन्म हुआ। और 27 सालों के लिए औरंगजेब ने महाराष्ट्र की ज़मीन को जीतने के लिए लड़ाई लड़ी। आखिर में हमने उन्हें यहाँ दफन किया। नरेंद्र मोदी आप कौन हैं? तो ये जो टिप्पणी है आज ये काफ़ी चर्चा में है।
वहीं केंद्रीय गृह मंत्री और बीजेपी नेता अमित शाह ने तेलंगाना की एक रैली में आज जो भाषण दिया है उसमें उन्होंने राहुल गांधी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा, 2024 का चुनाव राहुल गांधी बनाम बनाम नरेंद्र मोदी का चुनाव है। ये वोट फॉर जिहाद के खिलाफ वोट फॉर विकास का चुनाव है।
हम्म, हाँ, हमारे साथ शामिल हो गए संजीव श्रीवास्तव। संजीव जी, आप हैदराबाद में हैं और हैदराबाद में असदुद्दीन ओवैसी बहुत बड़ा नाम है। जो असर उनका हैदराबाद में दिखता है वो देश के बाकी हिस्सों में क्यों नहीं दिखता? आपकी मुलाकात भी हुई उनसे।
आज सुबह मुलाकात हुई थी हैदराबाद में, इस समय तो महाराष्ट्र में दाखिल हुए हैं हम कर्नाटक होते हुए।
जी।
लेकिन सवेरे ओवैसी साहब से जो मुलाकात हुई वो थोड़ी पिक्यूलियर सी मुलाकात सिर्फ इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि थोड़े बुझे बुझे से लग रहे थे वो। इतने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को लेके तो खासे आश्वस्त थे कि जीत जाएँगे और हमें भी ऐसा लगा कि जीत जाएँगे कॉन्स्टिट्यूएंसी तो, लेकिन जो देश में तस्वीर उभर के सामने आ रही है उससे उतने खुश नहीं थे। और जाहिर सी बात है, अगर उनको लग रहा है कि मुस्लिम वोट कांग्रेस की तरफ जा रहा है, बीजेपी थोड़ी कमजोर हो रही है, कांग्रेस मजबूत हो रही है, तो उनकी ओवरऑल जो पॉलिटिकल एक नैरेटिव या जो उन, उनकी पॉलिटिक्स है उसको ये बहुत ज्यादा सूट नहीं करता।
हम्म।
तो ये एक बात निकल के आई थी उस आधे पौन घंटे की मुलाकात में जो उन्होंने बातें की। बाकी तो बड़ी साफगोई से बातें की, लेकिन थोड़ा, थोड़े बुझे हुए लग रहे थे।
हैदराबाद में उनका असर कितना है? माधवी लता उन्हें टक्कर दे रही हैं या नहीं दे रही हैं?
देखिए, अब माधवी एक, एक चर्चित कैंडिडेट हैं, बड़े बड़ा नाम है और फिर सोशल मीडिया पे काफी सक्रिय हैं। लेकिन पिछली बार मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं आ रहा, बोले तो थे ओवैसी साहब कुछ ढाई तीन लाख वोट से जीते थे, तो वो मार्जिन इतना बड़ा है और कॉन्स्टिट्यूएंसी की जो गणित है वो इतनी, इतना फर्क नहीं हो सकता, इतना मतलब उनका, उनका जीतना तो लगभग तय है।
हम्म। तो मतलब बहुत असर रखते हैं असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद में। आज अच्छा, वहाँ की गणित ऐसी है।
वहाँ की गणित ऐसी है। जी मुस्लिम वोट अच्छी संख्या में है, फिर थोड़ा एससी वगैरह का है, उनका पुराना होल्ड है, तो ये सब मिला के निकल जाएँगे।
जी। अच्छा, निकल जाएँगे। आज एक बयान बड़ा चर्चा में है। शिवसेना के जो उद्धव ठाकरे गुट है उसके नेता संजय राउत ने आज एक सभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कहा कि औरंगजेब को हमने यहाँ पर दफन किया था, मोदी जी क्या चीज़ है? ये कैसा बयान है?
<laughs> बहुत समझदारी का तो नहीं कह सकते इसको, थोड़ा सा ऐसा बयान है जिससे पोलराइजेशन होगा और हिंदू वोट और संगठित हो सकता है। मोदी जी के साथ इस बयान पे आप औरंगजेब से उनकी तुलना कर रहे हैं, लेकिन उनका शायद जो लॉजिक था कि भाई हम छत्रपति शिवाजी के वंशज हैं, उनकी राजनीतिक विरासत हमारे साथ है, तो हमने तो औरंगजेब को कभी निपटाया था, दिल्ली को कभी निपटाया था, तो उसी संदर्भ में शायद कहा होगा कि मोदी जी भी भाई हमारे सामने कैसे टिकेंगे। लेकिन औरंगजेब से तुलना में पॉलिटिकली बहुत मैच्योर नहीं मानता, फायदे का सौदा नहीं मानता, लेकिन राउत फिर कभी भी कुछ भी बोलने के लिए जाने जाते हैं। कई बार जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं he puts his foot in his mouth.
तो ये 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 नेता इतने जानबूझकर इतने विवादित बयान देते हैं कि बवाल हो और वो चर्चा में आए या इसके पीछे कुछ वो सोचते भी हैं?
नहीं नहीं, मेरे ख्याल से संजय राउत पहले सामना के एडिटर थे किसी जमाने में, और वहाँ पे जिस तरह के तीखे कॉलम्स और आक्रामक बातें और विवादास्पद चीजों को मुख्य पत्र पे लाना, संपादकीय में लाना, वो ये नहीं समझ पा रहे कि ये उनका नया अवतार जो पिछले कुछ सालों से है।
जी।
उद्धव ठाकरे के प्रमुख सलाहकार थे, सबसे बड़े स्पोक्स पर्सन में से एक हैं उद्धव ठाकरे की सेना के, तो यहाँ पे उनकी भूमिका फर्क हो गई है। तो कई बार वो इस तरह की बात कर देते हैं जिससे पार्टी को और उनको दिक्कत हो जाती है। तो हालाँकि हमने जैसे उसकी लॉजिक की बात की, लेकिन इस समय मुझे लगता है कि ये बात नहीं करते तब भी काम चलता, और ऐसा कोई भारी भी नहीं।
हम्म।
अब इस चुनाव में तो इतने नारे, स्लोगन, बातें इधर उधर की चल रही हैं कि आज ये बात हुई है, कल कोई दूसरी बात हो जाएगी।
हम्म, हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया। कल फिर आपसे मुलाकात होगी और फिर किसी एक मुद्दे पर और एक सब्जेक्ट पर बात करेंगे। Thank you so much. Mansi, खेल की दुनिया में क्या हो रहा है?
क्रिकेट, जी, क्रिकेट की दुनिया की बात करें तो आज रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और पंजाब किंग्स के बीच मैच चल रहा है धर्मशाला में। अभी क्रीज पर विराट कोहली, रजत पाटीदार हैं, 22 और 13 रन पर खेल रहे हैं, दोनों सीधे हाथ के बल्लेबाज हैं। और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु पहले बल्लेबाजी करते हुए 56 रन बना चुकी है। टॉस पंजाब किंग्स ने जीता था और पहले फील्डिंग करने का पहले फील्डिंग करना चुना था। और अगर कल के मैच की बात करें तो लखनऊ सुपर जायंट्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच मैच था। ये मैच हैदराबाद में था और ये मैच हैदराबाद ने जीत लिया है। लखनऊ सुपर जायंट्स ने एक सौ पैंसठ रन बनाए थे और 167 रन के साथ हैदराबाद ने मैच जीता।
तो अब आपसे अगली मुलाकात होगी कल इसी वक्त साढ़े सात बजे। पॉडकास्ट कलेक्टिव न्यूज रूम द्वारा प्रसारित किया गया स्टूडियो संभाल रहे थे अजीत सारथी। मुझे मानसी को विदा दें। सुनने के लिए शुक्रिया। नमस्कार।